अमन ने 40,000 रुपे लगा कर एक वियापार शुरू किया 6 माहबाद सामन्त 60,000 रुपे लगा कर उसके 3 माहबाद रचित 50,000 रुपे लगा कर साजीदार हो गया 2 अरस बाद इनके लाव का अनुपात होगा तो फार्मुला होता है Profit equal to investment into time investment into time तो पहले अमन ने लगाए हैं 40,000 रुपे कितने माह के लिए 24 माह 2 साल मतलब 24 माह clear है फिर लगाया है 6 माहबाद सामन्त ने तो 6 माहबाद लगाएगा तो 18 माह बचेंगे कितने पैसे 60,000 रुपे लगाए हैं ठीक है उसके बाद उसके 2 वर्स बाद नहीं उसके 3 माह बाद रचित तो 18 में से 3 कम हो जाएगे 15 कितना पैसा लगाया है 50,000 रुपे लगाए है उनके लाब का अनुपाद तो आपने देखा investment time का मलटाई करने से क्या मिलता है लाब मिलता है ठीक है profit का रेजियो यहाँ पे 4-4-0 हटा दीजी 4-4-0 सभी जी के से हटा दीजी solve कर लेजी 3-8-24 3-18 3-15 मटबाई कर लेजी 32 रेशियो 36 36 रेशियो 5-25 यहाँ पे रेशियो जो आगया profit का 32,36,25 32,36,25 तो यहाँ पे match नहीं कर रहा है तो option number D correct होगा none of these इन में से कोई नहीं ऐसी complete वीडियो के लिए यह तो demo है ऐसी complete वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करें Thank you